सातवाहन वंश। समझाए थे ना बाबू कल? बताइए, मगध पर शासन करने वाला पहला वंश? हाँ, हर्यंक वंश। हर्यंक वंश का पहला राजा बिंबिसार। बिंबिसार ने क्षेत्रफल विस्तार करने के लिए शादी करना प्रारंभ कर दिया। अपने बेटे को शादी करने नहीं देता था। इसका बेटा का नाम था अजात शत्रु। अजात शत्रु की शादी हो पा रही थी क्या? नहीं। अजात शत्रु अपने ब्याह करने के लिए किसको मार दिया? बाप। अपने शादी कर लिया, ठीक ठाक से रहने लगा। आ, उसके बाद से कुछ दिन बाद एकरो कोनो और पसंद आ गया। समझ में आ गया नहीं आ गया? किसी को दिक्कत? देखिए, जो मर्द होता है ना, मर्द, मर्द का प्रेम जो होता है वो मेहंदी के समान होता है। शुरुआते भर वो लाल रहेगा, फिर धीरे धीरे उतर जाएगा। समझ में आ गया? आ, इसी में महिला ठगा जाती है सब। महिला सब खुश हो जाती है, डेमो देखती है सब एकदम खुश हो जाती है। ओहो, तो जरा एडमिशन बात तू तो वो हाल करेगा। <laughs> लड़की जो ना पूरा लोल होती है सब, तनी सा में ना खुश हो जाएगी, एकदम तनी सा बात बोल दीजिए एकदम खुश हो जाएगी। बस उसको खुश रखिए, बस मुंह से खुश रखिए, बस चढ़ा के रखिए, एकदम तारीफ करिए, खूब खुश रहेगी। उसको हैवी हैवी वर्ड बोलिए, मुझे तुम्हारा साथ जिंदगी भर नहीं चाहिए, बस जब तक जिंदगी है तब तक ही साथ चाहिए। <laughs> थोड़ा हैवी हैवी थोड़ा सा वर्ड बोल, खुश रहेगी सब सब। तो ये सब चढ़ा लिया, शादी कर लिया। उस शादी ब्याह के बाद और कौन पसंद है, दूसर का शादी करने लगा, तीसरा किया, चौथा किया, धीरे धीरे दहेज में मगध का क्षेत्रफल क्या कर दिया, बढ़ा दिया। इसका बेटा था जिसका नाम था उदायन। क्या नाम था? उदायन। इयो एगो को पसंद कर लेता। वो कह रहा है कि पापा हम कब शादी करेंगे? तो ये कह रहा है कि अरे रुक ना रे, अभी तो हम ही को करने देना। <laughs> कहा कि ससुरा ना मानेगा ही। उदायन मार दिया अजात शत्रु को, भाला मार दिया, नहीं जातू। हाँ ई मार के देखिए, ई बियाह करने के लिए इसको मारा, आ इसका बेटा बियाह करने के लिए अपने बाप को मारा। आई होशियार था, अपने बेटा का बियाह बचपन में कर दिया। <laughs> आ नहीं ना तो पक्का ही मारा रहा था। और छह महीना पूछता था, बाबू औरों को बियाह हुआ ना ना करना है, करना हो तो बता देना, नहीं तो <laughs> मार दे तू भाला हमको, तेरा बियाह करना हो तो क्या करते था बता दे। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? यही उदायन था जिसने पाटलिपुत्रा की स्थापना किया था। पाटलिपुत्रा की स्थापना किसने किया? उदायन ने। धीरे धीरे ये वंश समाप्त हो गया। इस वंश के अंतिम शासक को मार दिया कौन? शिशुनाग। और हर्यंक वंश का अंत करके कौन सा वंश स्थापित? शिशुनाग वंश। शिशुनाग वंश का अंत कर दिया था महापद्म नंद। किसने अंत किया? महापद्म नंद। अब महापद्म नंद ने किस वंश की स्थापना की? किस वंश की स्थापना किया? नंद वंश। नंद वंश की स्थापना महापद्म नंद ने कर दिया। <coughs> शिशुनाग वंश एक छोटा सा वंश जिसने बहुत बड़ा कुछ काम नहीं किया था। नंद वंश के संस्थापक महापद्म नंद, सबसे क्रूर शासक था महापद्म नंद। अब महापद्म नंद का बेटा जो था, ये तो क्या महापद्म पदम नंद। इसका बेटा था ससुरा धनानंद। धनानंद और खतरनाक था धनानंद, एकदम भयानक खचरा था धनानंद। भले देखिए एरिया कौन सा था? मगध। पहले मगध छोटा था, तो उस समय मगध का शासक थे हर्यंक। हर्यंक ने थोड़ा क्षेत्रफल बढ़ाया बढ़ाया बढ़ाया, धीरे धीरे हर्यंक पर कब्जा कर लिया शिशुनाग। शिशुनाग इसी वंश का सेनापति था, मार दिया सेनापति कैसे? भल्लाल देव मार दिया। उस बुढ़िया का नाम था उसका, अरे बुढ़िया का नाम देवसेना। सीरियल में एक चीज देखें, जिस महिला का टीका जितना बड़ा रहेगा उतने खचरी रहेगी। <laughs> एक चीज हम कॉमन देखते हैं, <laughs> समझा गया? शादी ब्याह के समय जाइएगा, सास का बड़का टीका देख लीजिएगा ना, समझिएगा यही कंपनी की है वो छोटकी। <laughs> बहुत टीका बड़ी खतरनाक होती है। सीरियल देखिए कि नहीं आप लोग बताइए, हम कुछ गलत बोल रहे हैं? हाँ? <laughs> सीरियल में देखिए जितना बहुत टीका रहेगा उतने खचरी रहेगी। आगे बढ़ते हैं। तो हर्यंक वंश के बाद शिशुनाग वंश। शिशुनाग वंश के सेनापति को मार दिया महापदम नंद। कौन से वंश की स्थापना किया? नंद वंश। इसका अगला शासक धनानंद। और खचरा निकला कौन? धनानंद। धनानंद को कोई मतलब नहीं था, लेकिन धनानंद के समय क्षेत्रफल मगध का इतना बड़ा हो चुका था। मगध क्या हो चुका था? बहुत बड़ा हो चुका था। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो मगध पर इसी समय भारत की ओर से हमला कर दिया कौन? सिकंदर। किसने हमला कर दिया? सिकंदर। अचानक इधर हमला किया कौन? सिकंदर। 326 ईसा पूर्व हमला किसने कर दिया? सिकंदर ने। और इधर सेना, इधर किसका शासन चल रहा? इधर क्षेत्र कौन था? मगध। क्या जब सिकंदर आक्रमण किया तो मगध पे हर्यंक वंश था, शिशुनाग वंश था, नंद वंश था? हाँ, आनंद वंश का कौन सा राजा? धन। इसको टेंशन ही नहीं था। यहाँ पे नदी बहती थी, ब्यास नदी। कौन सी नदी? ब्यास। ब्यास नदी से पहले इसने यहाँ के राजा पोरस को हरा दिया। किसे हरा दिया? राजा पोरस को। अब पोरस राजा को पकड़ के लाया गया सिकंदर के सामने और कहा गया बताओ तुम्हारा क्या सुलूक किया जाएगा। तो उसने सिकंदर से, सिकंदर ने कहा कि मेरे आगे घुटने टेक दो, मैं तुम्हारी जिंदगी बख्श दूंगा। पोरस ने कहा कि हम हिंदुस्तान के राजा हैं, काट दीजिए, हमको नहीं चाहिए ऐसे कोई जिंदगी जो आपके सामने झुकना पड़े। सिकंदर उसकी वीरता से खुश हुआ। सिकंदर की पत्नी थी रेक्सोना, उसने पोरस के कलाई पर राखी बांध दिया। यही ससुरा करता था सिकंदरवा, जीतता था, सारा कब्जा कर लेता था, फिर उसको दोस्त बना लेता था, कहता था कि अगली राजा पे हमला करेंगे तो मदद करना। ये जो इसे ब्रांच बढ़ाते बढ़ाते आगे बढ़ते जा रहा था यहाँ पे, और उसकी पत्नियां राखी बांधते जा रही थी, राखी बांध। समझ में आया कि नहीं आया? सिकंदर के लिए तो और अच्छा था, उसको टेंशन नहीं था कोई। <laughs> समझ में आया कि नहीं आया? नदी जरा युद्ध में बिजी है कोनो उसका उधर। <laughs> समझ रहे हैं आप लोग? आगे समझिए हम। तो उधर राखी बांध दी वहां पे, पोरस राजा से हो गया यहाँ पे। अब ये प्लान बनाया कि अब हम अब किस नदी को प्यार हेल जाएंगे? ब्यास नदी। अब ब्यास को हेलेगा तो कौन सा चालू आ जाएगा? मगध। और मगध पर कब्जा कर लेगा सिकंदर तो यहाँ से जाएगा नहीं, क्योंकि मगध खनिज संपदा से भरा था, धन दौलत से भरा था, हाथी यहाँ पे बहुत ज्यादा थी। तो यहाँ पर पोर जो ये पाषाण काल वगैरह मिटा दे तो आपको ना यहाँ पर एक जगह था जिसका नाम था, पाकिस्तान में एक जगह था तक्षशिला। क्या नाम था? तक्षशिला। तक्षशिला यूनिवर्सिटी का एगो टीचर था जिसका नाम था चाणक्य। क्या नाम था? चाणक्य। चाणक्य हर बातों को ध्यान से देख रहा था कि आखिर यहाँ हो क्या रहा है। चाणक्य के समय चाणक्य ने कहा कि तो बहुत गड़बड़ हो रहा है, क्योंकि सिकंदर अगर भारत में घुस जाएगा तो बहुत भारी दिक्कत हो जाएगा, सिकंदर को वहां से हटाना जरूरी है। तो ये कहा कि अब सिकंदर हटेगा कैसे यहाँ से, ये तो आया है पूरा युद्ध करने के मैटर में, अब पोरस भी इसका हेल्प कर रहा है, अब ब्यास नदी को पार कर गया तो यहाँ सिकंदर में कोई रोकने वाला नहीं है। तो कहा कि इधर जो सोलह गो महाजनपद है उसमें से आठ दस गो बचा है, बाकी पे तो मगध ने कब्जा कर लिया। यानी जनपदों में, महाजनपद में सबसे शक्तिशाली कौन हो गया था? मगध। तो चाणक्य आया वहां से, कहा? पाकिस्तान के तक्षशिला से कौन आ गया? चाणक्य। कौन आया बहू? चाणक्य। और चाणक्य आया मगध में, और यहाँ का राजा कौन था? धनानंद। धनानंद को समझाया कि महाराज आप नेतृत्व करिए, यहाँ के राजाओं को मिलाइए और हमला करिए किस पर? सिकंदर पर, वरना वो ब्यास नदी को पार कर जाएगा तो बहुत समस्या हो जाएगा। तो धनानंद उस समय ऑर्केस्ट्रा देख रहा था, पूरा शराब <laughs> शराब के नशा में भूत था, एकदम ऑर्केस्ट्रा चल रहा था, आरा वाला ऑर्केस्ट्रा गया <laughs> संजय, तो ऑर्केस्ट्रा देख रहा था। वो ससुरा भड़क गया चाणक्य पे, कहा कि ये टकला कौन है? ससुरा धनानंद नशा में अपनी सैनिकों को बुलाया और चाणक्य के टकला पकड़ के चोटी और घसीट के फेंकवा दिया ससुरा। सोचिए, अब इसका अनुभव तो आप लोग को आज ज्यादा अच्छा से होगा, आप लोग मतलब आप लोग इसको कल्पना कर सकती है। अब हम लोग का बाल पकड़ीबे नहीं करेगा, महिला का चोटी पकड़ के कोनो उतारेगा, उस कितना भयानक लगा, वो चोटिया पकड़ के फेंकवा दिया, कहा कि भागे यहाँ से। चाणक्य की चोटी खुल गया, कसम खाया कि धनानंद हम बर्बाद कर देंगे तुमको, एकदम याद रखना है यहाँ पे, और जब तक बर्बाद नहीं कर देते ना दोबारा इस अपनी चोटी को बांधेंगे नहीं। और वहां से वापस गया मगध के तक्षशिला, कहा कि इंसान को गुस्से में अपना धैर्य नहीं खोना चाहिए, गुस्सा में इंसान को अपना मेन गोल नहीं भूलना चाहिए। मेरे लिए पहला शत्रु कौन है? सिकंदर है। बाद में शत्रु कौन है? धनानंद। इसने सोचा कि पहले हम धनानंद से बाद में निपटेंगे। धनानंद को वहीं मगध में खड़ा होकर बोला मैं तुम्हें विनाश कर दूंगा। तो धनानंद को कहा कि विनाश कर दूंगा, तो ये धनानंद कहा कि इसको, इसको फांसी पे चढ़ा दो जी। इसके सैनिक सब पकड़ लिए सर, किसको? चाणक्य। तो एक बारह साल का लड़का चाणक्य को बचा लिया।
नाम था उसका चंद्रगुप्त। वो चंद्रगुप्त को लेके गया तक्षशिला, कहा कि मैं तुम्हें वहां का राजा बनाऊंगा, और तक्षशिला ले गया। और उसने क्या किया, सिकंदर की सेना जब इधर प्लानिंग बना रही थी तो उसने कहा कि किसी एक सैनिक को मार दो, तो चुपके से कोनो एगो सैनिक पानी उनी पीने की ना मार दिया, उसका वेशभूषा पहन के बैठ गया। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। अब सिकंदर की सेना में कौन घुस चुका था? चंद्रगुप्त मौर्य। आ इसको तय रणनीति थी। और सिकंदर की सेना भी चाणक्य का इज्जत करती थी क्योंकि वो ब्राह्मण था और एक गुरु था, युद्ध का तो सैनिक नहीं था। उसने कहा कि देखिए मैं एक ब्राह्मण हूं, मैं भविष्यवाणी कर रहा हूं कि अगर आपकी सेना ब्यास नदी को पार करेगी तो यह भूमि देवी देवताओं का है, दैवीय प्रकोप पड़ेगा, आपके सारे सैनिक मर जाएंगे। सिकंदर कहा कि तू देर पगला है रे, हम जो जरा मेसाडोनिया से हमला करते आ गए, पूरा दुनिया जीत ली है, ऐसा कोनो प्रकोपे नहीं देखे, यहाँ कौन सी पड़ेगा। जबकि उसकी सेना में घुस चुका था कौन? सिकंदर। उसने चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य सिकंदर की फौज की खाना में उल्टा सीधा जहर मिलाना चालू कर दिया। पूरा का पूरा क्या मिला? जहर। सैनिक खाए सब, दूगो बटालियन मर गया। कहा कि देख लीजिए। और उस समय पोस्टमार्टम थोड़े था कि पता चले जहर खा के मरा। ससुरा सिकंदर की सेना में अफवाह फैल गया, सही बात है, सब ब्यास नदी को पार कर जाएंगे लोग ना, तो उधर देवी देवताओं का जगह, इन्हें ना जाएंगे। अगले दिन उसने जहर मिला दिया जिससे लोग अंधे हो जाएं। खाना खाया तो एगो बटालियन फौजे अंधा हो गया, कहा कि लड़िए। अगले दिन उन्हें खजुअट फैला दिया, चेचक फैला दिया, महामारी फैल गई। सिकंदर की सेना में अफवाह फैल गया। दुनिया की सबसे बड़ी फौज अपनी राजा के आगे कह दिया कि हम ब्यास नदी को पार नहीं करेंगे, उधर देवी प्रकोप है। वहां कोई देवी प्रकोप नहीं था, वो चाणक्य की कूटनीति का नतीजा था जो चंद्रगुप्त मौर्य को घुसा दिया। और यहां से लौट गया कौन? सिकंदर। सिकंदर जब लौटा तो 323 ईसा पूर्व, आपको बताया था ये चीज उल्टा चलेगा, 323 ईसा पूर्व बेबीलोन में, कहां पर? बेबीलोन में। बेबीलोन में सिकंदर की क्या हो गई? मृत्यु हो गई। लेकिन सिकंदर का सेनापति जिसका नाम था सेलुकस निकेटर, क्या नाम था? एल सेलुकस निकेटर, उसको एकदम कंफर्म पता था ये कोई ना कोई आदमी जहर मिला रहा है, तो वो इस बात पर विश्वास नहीं करता था। लेकिन राजा जब सिकंदर कह रहा है कि लौटो, तो सेनापति क्या करेगा? लौट नहीं करेगा। अब वहां जाके सिकंदर की क्या हो गई? बेबीलोन में मृत्यु हो गई। सिकंदर का घोड़ा का नाम था बुके फराल, उसके घोड़ा पे लगाम नहीं थी। सिकंदर एक मात्र ऐसा था जिसके घोड़ा पर लगाम नहीं थी। उसका घोड़ा इतना वफादार था, वो एक बार बोल देता दाहिने बाएं, वो उसी हिसाब से मुड़ जाता था। ये अपने यहाँ के एक्का वाला घोड़ा नहीं, हम लोग के यहाँ घोड़वा ससुरा खचरा होता है, यहाँ देखिएगा ना पट्टी लगाना पड़ता है ताकि सीधे देखे ना, तो इन्ने उन्हें खोल देंगे, कोनो घोड़ी देखा तो उन्हें उतर जाएगा <laughs> उतर जाएगा, उन्हें कोनो दूसरे मोहल्ला में चल जाएगा, अब उससे दिक्कत हो जाएगा। तो बहुत का उसका घोड़ा बहुत शरीफ था, वहां मर गया, घोड़ा भी मर गया, सिकंदर भी मर गया। वह सिकंदर मरा। अब सिकंदर की पूरी सेना किसके नेतृत्व में आ गई? सेलुकस निकेटर। किसके नेतृत्व में आ गई?
सेल्यूकस निकेटर। सेल्यूकस निकेटर अब क्या बन गया? राजा बन गया। कहा कि ससुरा अब हम ना छोड़ेंगे, अब हम हमला करबे करेंगे, मगध हम जीतेंगे, देखते हैं कौन देवी प्रकोप है। लेकिन उसको उधर ही रोकिए। इधर चाणक्य अपनी प्रतिज्ञा भूला नहीं था। उसने कहा कि चंद हम सिकंदर को हरा दिए, तू कौन है डेकची का मसाला है। इसने मगध के छोटे मोटे राजाओं को धनानंद के विरोध में किया और धनानंद पे क्या करा दिया? हमला करा दिया। और यहाँ क्यों किसको मार दिया? धनानंद को। और खुद कौन, खुद राजा किसे बनाया? चंद्रगुप्त मौर्य को। अब बताइए, अब मौर्य वंश का शासन हो गया किस पर? मगध पर। और मौर्य वंश का शासक कौन बना? चंद्रगुप्त मौर्य। कौन बना? चंद्रगुप्त मौर्य। और उसका सलाहकार कौन बना? सलाहकार चाणक्य। और मगध अब अपने सुखी संपन्न जीवन को जी रहा था। तभी मगध पर एक ग्रहण मंडरा गया। उधर से हमला करने कौन आ गया? सेल्यूकस निकेटर। सेल्यूकस निकेटर भली भांति जान चुका था कोई देवी प्रकोप नहीं है, हमको हमला करना ही पड़ेगा। कहां पर? मगध पर। इस समय मगध का शासक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। और प्रधानमंत्री सलाहकार चाणक्य था। चाणक्य ने कहा कि टेंशन मतलब पहले पता करो उसकी सेना में सबसे बड़ा पावर किसके पास है। तो कहा हाथियों की फौज सेल्यूकस निकेटर ज्यादा ले आ रहा है, उसकी सेना में क्या है? हाथी। इसने कहा कि पीछे हट जाओ, तब तक छुप छुप के लड़ो जब तक बरसात नहीं आ जाता। बरसात में ऊ किचाइन हुआ कि हाथी बिछला के गिर गई सब। हाथी गिरती है तो सोचा उठियो नहीं ना पाती है जल्दी। बड़ा आदमी, बड़ा आदमी या बड़ा महिला गिरेगी तो उठेगी जल्दी। अमित शाह गिर जाएगा तो उठेगा जल्दी। वहां पे उसकी हाथी वगैरह फंस गई, यहाँ पे युद्ध विपरीत परिणाम होने लगा। यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य अपने बहादुर था और उसका सलाहकार चाणक्य एक से एक गुणी पर पुरुष था, वहां पे पूरी तरह घेर लिया। सेल्यूकस निकेटर को अपनी मौत सामने दिखने लगी। चार पांच सौ सैनिक बचे थे, अब ऐसे दिख रहा था, उससे ज्यादा तो बैच में लड़का रहता है हमारा, इस सैनिक बचे थे। अब क्या करेगा सेल्यूकस निकेटर? अब मरने के कगार पे था, तो वो कहा क्या अब क्या करेंगे, मर जाएंगे तब तो। तू अपनी बेटी को लाया था कार्नेलिया को, और उस समय की समझिए वो विश्व सुंदरी थी कार्नेलिया, और उसने कार्नेलिया को आगे कर दिया। आज चंद्रगुप्त मौर्य तलवार भांजते आया, देखा कार्नेलिया को तो देखते रह गया, अरे बाप ससुरा ई कौन है रे, एकदम कहा कि बाप रे बाप बढ़िया है ईद। तो चंद्रगुप्त मौर्य सेल्यूकस निकेटर से कहा कि देख तोरा मार देंगे ना तो एकरा से बियाह कर दू। तो मने मन सेल्यूकस निकेटर कहा कि एकरे खातिर तो हम अगवे किए। <laughs> अरे तुम युद्ध में हार जाते तो मेरे अधीन रहोगे, अब बियाह कर लोगे तो हमारी बेटी के अधीन रहोगे। <laughs> तो कार्नेलिया से शादी हो गया किसका?
चंद्रगुप्त मौर्य का शादी किससे हुआ? कार्नेलिया से शादी हो गया। लेकिन सेलुकस निकेटर के मन में एक डर सता रहा था। डर ये था कि हम चंद्रगुप्त मौर्य के यहाँ तिलक लेके तो आए नहीं थे, शादी ब्याह के लिए रिश्ता तो लेके आए नहीं थे, हम तो युद्ध करने लिए आए थे। वो एक युद्ध के समझौता के तहत शादी हुआ है। मेरी बेटिया को ठीक से रखेगा कि कहीं ले जाके बिहार में थूरेगा। कुमरार में घर था, यहीं पे जहाँ कुमरार पार्क है ना, वहीं पे महल उगल था। कहा कि कहीं ऐसा ना हमारी बेटिया कार्नेलिया को पीटे। तो इसने क्या किया, चुपके से अपना एक दूत भेज दिया, कहा कि ये आप ही की सेवा करेगा। लेकिन वो उसका मुख्य काम था कार्नेलिया की सूचनाओं को भेजना, जिसका नाम था मेगास्थनीज। बताइए, सेलुकस निकेटर का राजदूत का नाम मेगास्थनीज। इसने कहा कि भाई आपकी बेटी बहुत अच्छे से सुखी संपन्न है, हेन तेन ज्यादा टेंशन उंशन नहीं लेने की जरूरत है, अच्छा से इसको रख रहा है, यो ठीक ठाक से है। यहाँ पे मेगास्थनीज ने एक पुस्तक लिखी इंडिका। क्वेश्चन आएगा, मगध की जानकारी किस पुस्तक से मिलती है? इंडिका से। मगध की जानकारी इंडिका से मिलती है। समझ आ गया कि नहीं आ गया? बाद में चंद्रगुप्त मौर्य आराम से बैठा था, मने मन सोचा ससुरा हमारा बेटी से ब्याह कर दिया, अपनी बेटी से हमारा, और दहेज में जानते हैं पूरा अफगानिस्तान और पाकिस्तान दिया था। बिहार तो मगध यहां तक हो ही गया था, और कहां चल गया? पाकिस्तान, और कहां हो गया? अफगानिस्तान। आज नवाज शरीफ को हम बिहारियों को थैंक यू कहना चाहिए, दहेज की जमीन हम लोग छोड़ दिए लोग, नहीं समझे? यहाँ पे इतिहास गवाह है कि बिहारी बहुत दहेज लेता है। ये दहेज ऐसे जो है पाकिस्तान अफगानिस्तान पूरा का पूरा यहाँ पे, हाँ, आई दहेजे के चक्कर में इस ससुरा इतना इतना जगह क्षेत्रफल विस्तार करके चला गया यहाँ पे, है कि नहीं? यहाँ पे अजब टाइप बिहार में दहेज बहुत भयानक लिया जाता है, लिया जाता है कि नहीं लिया जाता? इसमें लड़की वालों की भी गलती है, है? लड़की जिस लेवल की उसी लेवल में ब्याह करिए, दहेज नहीं देना पड़ेगा, है कि नहीं? अब जनरल बॉगी में चलिए दो सौ रुपया किराया, अब जाइएगा एसी में तो ज्यादा पैसा लगबे करेगा। लड़की ग्रेजुएशन कर ली है, अपने एमटीएस का नौकरी ना लगे, लेकिन रोवनी के दूल्हा चाहिए दरोगा, लीजिए दरोगा तो पैसों दीजिए दरोगा लायक नहीं, अपनो दरोगिन बन जाइए, दरोगा से करिए, कोई दिक्कत नहीं, कोई रुपया नहीं लगेगा। बराबरी में दहेज नहीं लगता है, कभी नहीं लगेगा। बराबरी में कौन चीज का दहेज लगेगा रे बकलोल ना, उतना नहीं लगता है बराबरी वाला में। आई ऊपर नीचे करिएगा तो लगबे करेगा आपको ज्यादा में। लड़की की कोनो चीज का अते पते नहीं है यहाँ पे, ऐसा नहीं ना होता है। एगो लड़की को देखने गए थे लोग तो रिश्तेदार में, तो हम लोग हुए थे, तो पूछा गया लड़की की माँ से पूछे कि लड़की कहाँ तक पढ़ी है, इंटर तक, तो करिए ना ओहू से ज्यादा मैट्रिक ले। <laughs> हम कहे ससुरी जो ना कि यहाँ ब्याह होगा ना ओकरा रोवा देगी। <laughs> ओहू से देर पड़ी थी। तो दहेज में इसने क्या ले लिया? पूरा पाकिस्तान पूरा अफगानिस्तान क्या ले लिया? दहेज में ले लिया।